नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं अशोक कुमार आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं कि group d में, railway group d में लड़कियों के लिए सबसे अच्छी पोस्ट कौन सी है। दोस्तों, मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि लड़कों के लिए सबसे अच्छी पोस्ट कौन सी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जा कर के आप देख सकते हैं। उसमें मैंने बताया है कि लड़कों के लिए सबसे अच्छी पोस्ट कौन सी है। दोस्तों, कुल सत्रह टाइप की पोस्टें निकली हुई थी, जिसमें से एक दो पोस्ट ऐसी थी जो कि सबसे बेस्ट थी लड़कों के लिए। आज मैं बताऊंगा आपको कि लड़कियों के लिए सबसे बेस्ट कौन सी है। तो दोस्तों, बेस्ट का मतलब मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि उसमें ज़्यादा सैलरी आती हो। सिर्फ सैलरी से मतलब नहीं है, बाकी और भी चीज़ देखी जाती हैं। जैसे कि लड़कियां हैं, ज़्यादा फिजिकल काम नहीं कर सकती हैं, ज़्यादा फिजिकल वर्क नहीं कर सकती हैं और ज़्यादा धूप में नहीं रह सकती हैं। इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैं आपको वो पोस्ट सजेस्ट करूंगा जो कि लड़कियों के लिए सबसे बेस्ट है। दोस्तों, इन सत्रह पोस्टों में जो लड़कियों के लिए सबसे best post है वो सोलह नंबर की है। ये देखिए, जो hospitalattendant, जो hospitalassistant की पोस्ट है, ये पोस्ट लड़कियों के लिए सबसे बेस्ट होती है। वैसे दोस्तों, बहुत सारे यूट्यूब चैनल होंगे जो बताएंगे कि कौन सी पोस्ट में क्या होता है, कैसे है, लेकिन दोस्तों वो लोगों ने काम तो किया नहीं फील्ड में, जबकि मैं रेलवे एम्प्लॉई हूँ। मैं आपको अच्छे से बता सकता हूँ कि कौन सी पोस्ट कैसी होती है। जहाँ तक मुझे पता है, जहाँ तक मैंने देखा है अपने इतने दिनों की सर्विस में, कि hospitalassistant वाली जो पोस्ट है इसमें ये लड़कियों के लिए सबसे बेस्ट है। इसमें आपको धूप में नहीं जाना पड़ता, हॉस्पिटल में ही रहना पड़ता है और आपको बहुत ज़्यादा फिजिकल वर्क भी नहीं करना पड़ता। इसमें करना क्या पड़ता है, हर रूम में डॉक्टर जो कक्ष होते हैं डॉक्टरों के, उनके साथ में आपको रहना पड़ता है, उनकी हेल्प करनी पड़ती है, वहाँ के थोड़ा साफ़ सफाई का भी ध्यान रखना पड़ता है और जो भी और कागज़ हो या जो दवाइयाँ हों, बाकी जो इक्विपमेंट हैं उनका रख रखाव और डॉक्टर अगर मांगे तो उसको देना, बाकी जो डॉक्टर वो काम बता दे वो आपको करना होता है। तो लड़कियों के लिए सबसे बेस्ट इसलिए है, सैलरी तो आपको उतनी ही मिलेगी जितनी मिल रही है, आपको फील्ड वर्क नहीं करना पड़ेगा, ज़्यादा फिजिकल वर्क नहीं करना पड़ेगा, ना ही आपको धूप वगैरह में जाना पड़ेगा। बाकी इसके साथ साथ आपका एक टाइम भी रूटीन फिक्स रहेगा कि इस दिन हॉस्पिटल बंद रहेगा, इस दिन हॉस्पिटल बंद रहेगा, इस दिन छुट्टी होगी आपकी, इतने से इतने टाइम तक काम करना है, ये सब मतलब फिक्स रहेगा। उसमें बाकी लोगों की तरह ये नहीं कि आपका कोई छुट्टी की डेट फिक्स नहीं है, बाकी आपका टाइम शेड्यूल फिक्स नहीं है जैसे बाकी डिपार्टमेंट में है। लेकिन hospitalattendant वाली जो पोस्ट है इसमें आपका सब कुछ फिक्स रहेगा, आपका रूटीन पूरी फिक्स रहेगी कि कि इतने बजे से मान चलिए हॉस्पिटल दस बजे खुला और चार बजे जाके बंद हो गया, तो मतलब इतने ड्यूरेशन की आपकी ड्यूटी रहेगी। उसके अलावा बाकी आप फ्री हैं, अपने घर के काम कर सकती हैं, फिक्स है। और मान चलिए यह कहा गया कि संडे को आपको छुट्टी है, संडे को छुट्टी दे दी गई, तो ये फिक्स आपको संडे की छुट्टी रहेगी, हॉस्पिटल बंद है तो। जबकि बाकी डिपार्टमेंट में ऐसा नहीं है। बाकी डिपार्टमेंट क्या है कि आपको जैसे उनकी सुविधा मिलेगी उस हिसाब से आपको रेस्ट देंगे। तो दोस्तों मेरा यही कहना है कि लड़कियों के लिए जो सबसे best post है वो hospitalattendant के है। आप इसी को चूज़ करिएगा। अगर आपको ये पोस्ट मिल जाती है तो समझ लीजिए आपकी लाइफ सेट है, कोई परेशानी नहीं होगी आपको, कहीं और ट्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों अगर मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो या ऐसी ही रेलवे से रिलेटेड और भी जानकारी आप चाहते हो, रेलवे से रिलेटेड बाकी और जो परीक्षाएँ होती हैं यूपी की, हाई कोर्ट की, एसएससी की, इन सब से संबंधित जानकारी और स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो ऐसी ही जानकारी आप पाते रहेंगे। साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, नमस्कार।